तो एक और कंपनी अपना आईपीओ लेकर आ गई है, जिसका नाम है Saroja pharma industries India limited. इस कंपनी की शुरुआत हुई थी 2019 में, यानी कि लगभग तीन से चार साल पुरानी ये कंपनी है। तो आइए जानते हैं आखिर ये कंपनी काम क्या करती है। तो कंपनी काम करती है तीन सेगमेंट में, पहला है केमिकल, दूसरा है फार्मा, तीसरा है वेटरनरी फार्मा एपीआई। तो मुख्य रूप से कंपनी रॉ मटेरियल बनाने का काम करती है फार्मा सेक्टर में। अब जो पहला है केमिकल, एग्रीकल्चर सेक्टर के लिए केमिकल्स बनाने का काम करती है। एग्रीकल्चर सेक्टर में अलग अलग प्रकार की दवाइयाँ होती है पेड़ पौधों के लिए, तो उसमें जो इंग्रेडिएंट्स लगते हैं तो उसको मैन्युफैक्चर करने का काम ये कंपनी करती है। यानी कि सब प्रकार के केमिकल्स नहीं तैयार करती है, कुछ दो तीन प्रकार के केमिकल्स ये एग्रीकल्चर सेक्टर के लिए तैयार करती है। साथ ही कंपनी एपीआई मैन्युफैक्चरिंग का भी काम करती है। तो एपीआई अगर आपको समझ में नहीं आया, हम जो दवाई खाते हैं किसी भी बीमारी को ठीक करने के लिए, तो उसके अंदर जो मेन इंग्रेडिएंट्स होते हैं जो हमारी बीमारी को ठीक करते हैं, उसको मैन्युफैक्चर करने का काम ये कंपनी करती है। यानी कि किसी भी दवाई के अंदर जो वाइट वाइट कलर का जो मेन पार्ट होता है अंदर में, तो उसको मैन्युफैक्चर और उसमें विटामिन भरने का काम करती है, जिससे हमारी बीमारी ठीक होती है। साथ ही कंपनी एथिल एसीटेट मैन्युफैक्चरिंग करती है, जिसका उपयोग जानवरों और इंसानों के दोनों के दवाई में किया जाता है। तो आप लोगों को समझ में आ गया होगा, और जिनको समझ में नहीं आया वो सिर्फ इतना समझ ले कि ये एक फार्मा कंपनी है। कंपनी अपना माल इंडिया के साथ साथ कुछ बाहर की कंट्रीज़ में भी एक्सपोर्ट करती है, जैसे Pakistan, Egypt, Russia, Jordan, Hong Kong, Singapore, इस तरह की कंट्रीज़ में अपना माल एक्सपोर्ट करने का काम भी ये कंपनी करती है। ये तो कंपनी की डिटेल्स हो गई। अब कंपनी की फाइनेंशियल्स देख लेते हैं। तो मार्च 2021 में इस कंपनी की टोटल एसेट थी 822 लाख रुपए की, जो कि इस साल मार्च 2023 में बढ़कर हो गई है 2133 लाख रुपए की। साथ ही रेवेन्यू की बात करें तो तीन हज़ार छः सौ चौहत्तर लाख रुपए का रेवेन्यू 2021 में था और 2023 में इस कंपनी का टोटल रेवेन्यू है 5035 लाख रुपए का। प्रॉफिट की बात करें तो तिहत्तर लाख रुपए का 2021 में इस कंपनी का टोटल प्रॉफिट था, जो कि इस साल बढ़कर हो गया है 106 लाख रुपए का। इस कंपनी के ऊपर उधारी यानी कि बोरिंग्स की बात करें तो 301 लाख रुपए की उधारी इस कंपनी के ऊपर 2021 में थी, जो कि इस साल बढ़कर हो गई है 1018 लाख रुपए की। इस कंपनी की अगर रिजर्व कैश और प्रॉफिट को मिला दे तो फिर भी इस कंपनी के ऊपर थोड़ी उधारी ज़्यादा है। ओवरऑल फाइनेंशियल अच्छे इस कंपनी के, रेवेन्यू, प्रॉफिट और एसेट के अंदर शानदार ग्रोथ इस कंपनी ने दिखाई है। और रही बात उधारी की, तो उधारी कुछ ज़्यादा नहीं है इस कंपनी के ऊपर। अब इस कंपनी के पीयर कंपैरिजन्स की बात कर लेते हैं तो मुख्य रूप से दो पीयर कंपैरिजन्स इस कंपनी के दिख रहे हैं। पहला है एनजीएल फाइन केमिकल लिमिटेड, दूसरा है सिंग सीक्वेंट साइंटिफिक लिमिटेड। तो एनजीएल का ईपीएस है चौरासी पॉइंट सत्तावन का, सीक्वेंट का है जीरो पॉइंट सिक्स का और आईपीओ वाली कंपनी का है तीन पॉइंट इकसठ का, यानी कि एनजीएल से बहुत ही कम इस कंपनी का ईपीएस है। साथ ही रिटर्न ऑन नेटवर्क की बात करें तो आईपीओ वाली कंपनी का रिटर्न ऑन नेटवर्क है बीस का एनजीएल का है पच्चीस का और सीक्वेंट का है एक का, यानी कि रिटर्न ऑन नेटवर्क में अच्छी है कंपनी। ऑलमोस्ट एनजीएल के बराबर इस कंपनी का रिटर्न ऑन नेटवर्क है। साथ ही पीई की बात करें तो 20 का पीई आईपीओ वाली कंपनी का है, एनजीएल का है 25 का और सीक्वेंट का है एक पॉइंट बयालीस का, यानी कि ये कंपनी एनजीएल के बराबर का वैल्यूएशन मांग रही है, जो कि थोड़ा ज़्यादा है। थोड़े कम वैल्यूएशन पर इस कंपनी ने अपना आईपीओ लाना चाहिए था, जिससे हमें लिस्टिंग गेन अच्छे खासे मिलते। अब ये कंपनी आईपीओ से मिले पैसे का करने क्या वाली है, तो आईपीओ से मिले पैसे का इस्तेमाल ये कंपनी एक मैन्युफैक्चरिंग यूनिट लगाने के लिए करने वाली है। साथ ही इसके ऊपर कुछ लोन से उसको चुकाने के लिए और कुछ एक्सपेंसेस के लिए यूज़ करने वाली है। ये तो हो गई फाइनेंशियल्स। अब आईपीओ की डिटेल्स देख लेते हैं। तो आईपीओ का टोटल इशू साइज है नौ करोड़ ग्यारह लाख का, जो कि पूरा फ्रेश इशू होने वाला है। शेयर की फेस वैल्यू है दस रुपये पर शेयर। आईपीओ लिस्ट होगा एनएसई की एसएमई वेबसाइट पर। एक लॉट में होंगे सोलह सौ शेयर, जिसके लिए आपको देने होंगे एक लाख चौंतीस हज़ार चार सौ रुपये। इस आईपीओ में क्यूआईबी के लिए पाँच परसेंट का रिजर्वेशन है, सैंतालीस परसेंट का रिजर्वेशन रिटेल के लिए और सैंतालीस परसेंट का अदर्स के लिए है। आईपीओ ओपन होगा इकतीस अगस्त को, क्लोज होगा पाँच सितंबर को। अलॉटमेंट की डेट है आठ सितंबर और जिनको आईपीओ नहीं लगा उनको ग्यारह सितंबर को रिफंड मिल जाएगा। आईपीओ की लिस्टिंग डेट है तेरह सितंबर की। अब जानते हैं इस आईपीओ में अप्लाई करना चाहिए कि नहीं। अगर लॉन्ग टर्म के हिसाब से देखें तो लॉन्ग टर्म में फार्मा कंपनी अच्छा रिटर्न देती है और इससे पहले एक मेन लाइन आईपीओ भी आया था कॉनकॉर का, जिसने भी अच्छा खासा रिटर्न दिया था लिस्टिंग के दिन, लेकिन उसका जीएमपी ऑलरेडी पंद्रह से बीस परसेंट पर था। लेकिन इस आईपीओ का जीएमपी बिल्कुल ही जीरो है। फाइनेंशियल्स अच्छे इस कंपनी के, लेकिन वैल्यूएशन थोड़ा ज़्यादा मांग रही है कंपनी। कंपनी का प्रॉफिट और रेवेन्यू भी अच्छा है, लेकिन वैल्यूएशन की वजह से हमें शायद लिस्टिंग गेन के दिन इसमें लॉस भी हो सकता है, थोड़ा बहुत लिस्टिंग गेन भी मिल सकता है दो परसेंट पाँच परसेंट का, लेकिन ओवरऑल ये एक एस एम आईपीओ है और एस एम आईपीओ में रिस्क बहुत रहता है। तो अगर आप इस आईपीओ में इन्वेस्ट करना चाहते हैं तो लिस्टिंग के बाद ये आईपीओ कैसा परफॉर्म करता है, इसके क्वार्टर वन के नतीजे कैसे आते हैं, उसको देखकर ही इन्वेस्ट करें। फिलहाल इस आईपीओ को अवॉइड करना ही ठीक है। अगर थोड़े सस्ते वैल्यूएशन और सस्ते पीई पर ये आईपीओ लाती तो शायद हमें इसमें बीस तीस परसेंट का लिस्टिंग गेन आराम से मिल जाता, लेकिन फिलहाल इसे अवॉइड करना ही ठीक है। अगर आपको जानकारी अच्छी लगी प्लीज़ वीडियो को लाइक करिए, चैनल को सब्सक्राइब करिए और नोटिफिकेशन बेल को ऑल में सेलेक्ट करके जरूर जाइए। Thank you.